सब्सक्राइब कीजिए फाइन इंवेस्टमेंट चनल को और वैल आइकन को दबाईए लेटेस्ट शेयर मार्केट अपडेट्स पाने के लिए अगर आप नया डिमेंट अकाउंट ओपन करना जाते हैं तो डिस्क्रिप्शन में देवी लिंक से ओपन कर सकते हैं जहां पर आपको कई सारे अच्छे ओफर्स भी मिलेंगे साथ ही साथ आपके आईपियो में अलॉट्मेंट के चांसे भी बढ़ जाएंगे हैं तो चलिए देख लेते हैं कि नतीजे कैसे रहे सबसे पहले में आपको बता दूँ कि यहां पर जो भी वैल्यू आपको देखेगी वह लैक्स में देखेगी इस बात का आपको यहां रखना है इसको आपको पिछले क्वाटर के नंबर देखेंगे और जब इन दोनों को क extrem करेंगे सबसे कि चलेगी इसकों में आपको पिछले साल के सीट्र employ के नंबर देखेंगे और जब इन दोनों की क्वाटर करेंगे तो चलिए सबसे पहले कंपनी कीकि इंकम देखें प्रिजयंत चियुक्त चोंट करीब रही वहीं किछले quarter की बात करें तो 59 Film 81 конф 10 कंप करीब कंपनी के इंकम रही थी वहीं पिछले साल के इइच्छी quarter की बात करें जर्थी तो 43,408 की कंपनी कंपनी के इंकम रही ऑफ आर एंजानी ए और य dw वेससर पर कंपनी की income में बढ़िया उच्छाल देखने को मिल रहा है वहीं अगर company के expenses यानि company के खर्चों की बात करें तो present quarter में company के खर्चे 42,677 लाग के करीब रहें वहीं पिचले quarter की बात करें तो 42,188 लाग के करीब company के खर्चे रहे थे वहीं पिछले साल के इसी quarter की बात करें तो 32,463 लाग के करीब कंपनी के खर्चे रहे थे यानि कि अगर quarterly basis पर देखा जाए तो खर्चों में यहाँ पर रदी देखने को मिली है वहीं अगर yearly basis पर भी देखा जाए तो कंपनी के खर्चे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं अब देखें बात करते हैं profit की प्रॉफिट किसी भी कंपनी के लिए बहुत ही जादा important होता है और अगर present quarter में profit की बात करें तो 12,533 लाग के करीब कंपनी के यहाँ पर profit रहा वहीं पिछले quarter की बात करें तो 11,337 लाग के करीब कंपनी का profit रहा था वहीं पिछले साल की इसी quarter की बात करें तो यह 4 डिजट में खिसक गया है करीब 7,887 लाग के करीब कंपनी का profit रहा था यानि कि अगर हम quarterly basis पर देखें तो profit यहाँ पर बढ़ता हुआ नजरा रहा है लेकिन अगर हम yearly basis पर देखें तो company के profit में जबरदस्त उचाल देखने को मिल रहा है अब देखें बात करते हैं EPS की देखें present quarter में EPS अगर देखें तो 20.13 के आसपास EPS है वहीं पिछले quarter की बात करें तो 18.21 के आसपास था वहीं पिछले साल की इसी quarter की बात करें तो 12.67 के आसपास यहाँ पर EPS रहा था तो देखें यहाँ पर अगर quarterly basis पर देखा जाए तो EPS बढ़ता हुआ नजरा रहा है और अगर yearly basis पर भी देखा जाए तो EPS में जबरदस्त इजाफा यहाँ पर देखने को मिल रहा है अब company के जो overall result है काफी शांदार है और इनका जो profit ले लो चाहे income ले लो या EPS ले लो सभी चीजों में यहाँ पर growth देखने को मिल रहा है और अच्छा कासा growth यहाँ पर हुआ है तो इसका सीधा सीधा असर आपको share price पर देखने को मिल सकता है और आने वाले कुछ दिनों तक इसका जो share है आपको positive moment देता हुआ नजर आ सकता है अब आप क्या सोचते है share के बारे में या result के बारे में कितना share move करेगा यह आप हमें comment box में लिखकर जरूर बताएं और देखें आपको यह result कैसे रखें क्या आपके पास यह share है तमाम चीजें आप हमें comment में लिखकर जरूर बताएं हमें अच्छा लगता है और देखें हमारे चैनल को अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया है तो आप subscribe जरूर कर लें यहाँ पर मैं आपको finance related या share markets related या IPO से related information प्रोबाइट करता रहता हूँ अगर आप हमारे चैनल पर हैं तो subscribe जरूर करें अगर नए है तो और share भी करते रहें जिससे maximum लोगों को यह information पता चलती रहे और आज की वीडियो में फिलार इतना ही धन्यवाद